ओम नमः शिवाय, जय श्री राम। बहुत सारे लोग हमसे ओझाई तंत्र विद्या सीखना चाहते हैं। इस विद्या के माध्यम से अपना और अपने परिवार की सदा सदा के लिए सुरक्षा करना चाहते हैं। साथ ही साथ लोगों की मदद करके उनके घर से नकारात्मक ऊर्जा को दूर करके अपना जीवन यापन करना चाहते हैं। कुछ लोग इसे पार्ट टाइम तो कुछ लोग इसे फुल टाइम व्यवसाय बनाना चाहते हैं। इसी को ध्यान में रखते हुए 14 जनवरी से हम ओझाई तंत्र विद्या का कोर्स शुरू कर रहे हैं। ओझाई तंत्र विद्या में आपको कितनी साधनाएं करनी पड़ती है, क्या सावधानी रखनी पड़ती है, शक्तियों से डील कैसे किया जाता है, सौदा कैसे किया जाता है, शक्तियों को समझा कैसे जाता है, शक्तियों से पूछा कैसे लिया जाता है, अर्थात शक्तियों से आप पूछते कैसे हो, शक्तियों का प्रयोग कब और कहाँ करना चाहिए, किस शक्ति का प्रयोग कहाँ करना चाहिए, इस ओझाई तंत्र विद्या में हम आपको पूरी जानकारी देंगे। बहुत ही कम लोगों को हमें विद्या सिखाएंगे, क्योंकि हमारे पास थोड़ा सा समय का अभाव रहता है। हमारा साधना चैनल पे भी प्रोग्राम चलता है, न्यूज़ 24 चैनल पे भी प्रोग्राम चलता है, बीच बीच में दर्शन, लक्ष्य, कर्तव्य, देवदूत, देवम चैनल पे भी हमारा प्रोग्राम चल चुका है, जो कि एस्ट्रोलॉजी का प्रोग्राम है। तो समय का अभाव रहता है, बहुत ही कम लोगों को ये विद्या हम सिखाएंगे। जिन्हें जुड़ना है वो 12 तारीख तक जुड़ जाए। अपना नाम, पूरा नाम, सरनेम के साथ पिताजी का नाम, गोत्र और पता और अपना फ़ोटो हमें भेज दीजिए और दीक्षित हो जाइए। इसके बाद ये साधना हम 14 तारीख से शुरू करा देंगे। सबसे पहले इसमें साधनाएं क्या-क्या होती है और सावधानी क्या-क्या बरती जाती है, ये हम आपको बताते हैं। ओझाई और तंत्र विद्या में छः प्रकार की साधना करना अनिवार्य है। पहली साधना इष्ट साधना या शिव साधना है। जो हम शिव साधना आपको कराएंगे वो नाथों के शिव मंत्र होंगे, दो मंत्र होंगे, एक का एक माला, एक का इक्कीस माला जाप आपको करना होगा। इस साधना के माध्यम से आपकी प्राण ऊर्जा इतनी प्रबल होगी, शिवत्व आपके अंदर आएगा, जिससे आप शक्तियों को संभाल पाते हो। क्योंकि कोई भी शक्ति तंत्र और ओझाई विद्या में आपके बल से चलती है, न कि वो शक्ति अपने बल से चलती है। क्योंकि ओझाई और तंत्र विद्या में शक्तियों का बल नहीं होता, ओझा तांत्रिकों का बल होता है, उस अनुसार शक्तियां अपना बल दिखाती हैं।
दूसरी साधना कुल देवी देवता की साधना होती है। आपके बहुत सारे कुल देवी देवता हो सकते हैं, किसी के हनुमान जी होंगे, किसी के काली होंगे, किसी के भैरव होंगे, किसी के दुर्गा होंगे, किसी के आशु मेहतरानी होगी, किसी की चमार परमेश्वरी होगी, किसी के बनसट्टी होगी, किसी की जुतिया होगी, किसी के गंगा राम भी होंगे, किसी के कीना राम भी होंगे। बहुत सारे कुल देवी देवता होते हैं, जिसके जैसे कुल देवी देवता हों उनको उस तरीके की साधना कुल देवी देवता की कराई जाएगी। तीसरी साधना क्षेत्रपाल साधना होती है। तंत्र के क्षेत्र में क्षेत्रपाल साधना का बहुत बड़ा महत्व है। बगैर क्षेत्रपाल साधना किए आप कहीं पे भी दूर के किसी व्यक्ति का इलाज नहीं कर सकते, विशेषकर ऐसे व्यक्ति का कि जिस व्यक्ति को किसी तांत्रिक ने पीड़ित किया हो और उसके ऊपर नज़र रखा हो, क्योंकि तुम्हारी शक्ति उसके क्षेत्र में जा ही नहीं पाएगी। क्षेत्रपाल क्षेत्र का राजा होता है और क्षेत्रपाल साधना करने से कोई भी तांत्रिक ओझा आपके ऊपर प्रभाव नहीं डाल पाता है। और इसके साथ ही साथ आप किसी भी जगह के क्षेत्रपाल का आवाहन करके आप उस क्षेत्र में अपनी शक्तियों को भेज सकते हैं या तो उस क्षेत्र की ही शक्तियों का उपयोग कर सकते हैं। ये भी हम आपको कैसे किया जाता है सिखाएंगे। चौथी साधना होती है मोहिनी साधना। ओझाई और तंत्र विद्या में मोहिनी साधना का बहुत बड़ा महत्व है। विशेषकर ओझाई और तंत्र विद्या में बंगालन मोहिनी, नारसिंह मोहिनी और लोना चमारिन की मोहिनी भी चलती है, महेंद्र मोहिनी भी चलती है। यहाँ पे श्याम कौर और हनुमान जी मोहिनी, विष्णु मोहिनी नहीं चलती है। मोहिनी का मुख्य कार्य होता है कि किसी के घर से नकारात्मक ऊर्जा को आपको दूर करना है तो सबसे पहले मोहिनी मंत्र का प्रयोग करते हो। मोहिनी मंत्र उस सारी नकारात्मक ऊर्जा को मोह के एकत्रित करती है। इसके बाद हम आपको साधना कराएंगे एक जिन्न, मसान, बेताल या तो पीर, जिसकी जैसी ऊर्जा रहेगी, जिसकी जैसी क्षमता रहेगी, क्योंकि यही वो साधना है जो ओझाई के क्षेत्र में कार्य करती है, मेहनत का कार्य करती है। इसका कार्य है, आपने भेजा कि जाओ ये नकारात्मक ऊर्जा को पकड़ के लाओ, ये लेके आएगा। मजदूरी का काम करता है ये शक्ति, इधर से उधर करना, लेके आना, लेके जाना। इस शक्ति का अपना कोई वजूद नहीं होता। ये शक्ति बदमाश होती है, इसके ऊपर काबू करना अनिवार्य होता है और इसके पीछे एक शक्ति लगाना अनिवार्य होता है, नहीं तो ये बहका देते हैं आप लोगों को। और इसके बाद जो साधना होती है वो भानामती की साधना होती है, जो कि वशीकरण की देवी है। भानामती वो साधना है कि जो आपका सौदा कराती है शक्तियों से, शक्तियों से आपका सौदा कराती हैं। कैसे सौदा कराती हैं आगे हम आपको बताएंगे, क्योंकि तंत्र में बगैर सौदे से कुछ नहीं होता है।
सावधानी क्या रखनी है? आपको सावधानी ये रखनी है कि अपने इष्ट मंत्र का और कुल देवी देवता का प्रयोग कभी भी दूसरे के लिए गलती से भी नहीं करना है, नहीं तो बर्बाद हो जाओगे। क्योंकि आपके कुल देवी देवता आपके लिए जिम्मेदार हैं, न कि किसी गैर के लिए। ये आपका कवच हैं, आपका इष्ट मंत्र आपके कुल देवी देवता, आपके इष्ट और आपके कुल देवी देवता आपके कवच हैं और आपके क्षेत्रपाल। अपने क्षेत्रपाल का, अपने कुल देवी देवता का और अपने इष्ट देव का कभी भी प्रयोग ओझाई तंत्र विद्या में दूसरे के लिए करना ही नहीं है और ना ही कभी इनके मंत्रों का प्रयोग करके दूसरे को कभी झाड़ा देना है। ये तीन शक्ति आपकी सुरक्षा के लिए हैं। और इसके बाद मोहिनी, मसान जिन जो भी है और भानामती, ये तीन शक्ति कार्य करने के लिए है, क्योंकि धरती वीरों से खाली नहीं है। तंत्र में जाल क्रिया प्रक्रिया चलती है और ज्ञान चलता है। इस तंत्र में शक्तियों को भी पागल बना देते हैं तांत्रिक, शक्तियों को भी घुमा देते हैं। तो इन तीन शक्तियों का कार्य आपको कभी भी कार्य नहीं लेना है। तीन शक्तियों से, इष्ट शक्ति से, कुल देवी देवता की शक्ति से और अपने क्षेत्रपाल की शक्ति से। मोहिनी, मसान और भानामती की शक्ति से आप कार्य ले सकते हो और यही कार्य करती हैं। इसमें कार्य कैसे किया जाता है? पूछने का कार्य, कोई आया है तो इनके घर में क्या है, कैसे है, ये पूछने का कार्य आप भानामती से करोगे। कैसे करोगे पूरी विद्या हम आपको सिखाएंगे, कैसे वो बताती है, कैसे पूछती है, किस तरीके से आपको समझ में आता है। और पूछने के बाद उसके घर की नकारात्मक ऊर्जा को हटाने से पहले आप मोहिनी का प्रयोग करते हो। मोहिनी उसके घर से सारी ऊर्जा को एकत्रित करती है। एकत्रित करने के बाद आप मसान या जिन्न को भेज के उस ऊर्जा को हटाते नहीं हो। यहीं पे ओझा तांत्रिक गलती करते हैं। फिर आप भानामती से पूछते हो कि देवी इसमें कौन कौन सी शक्ति है। जब वो बताती हैं कि इसमें ये शक्ति है तो सबसे पहले करना क्या है, आपको उनके कुल देवी देवता को काट के अलग करना है, उनके पितरों को अलग करना है और फिर जो नकारात्मक ऊर्जा बाहरी है उसको उठाना है। याद रखना, एक साथ में ही आपको कभी मंत्र नहीं लगा देना है कि जाओ बाबा और उनके घर से सबको भगा दो जो भी नुकसान दे रहे हैं। गलती से भी नहीं करना है, क्योंकि उनके घर के भी कुल देवी देवता हैं। आपका मसान अगर उनके करीब जाएगा तो ऐसा मारेंगे कि वो लौट के मसान आएगा तो तुम्हें मारेगा और बर्बाद कर देगा तुम्हें, क्योंकि कोई भी पिट के आएगा तो तुम्हें छोड़ेगा नहीं।
तो यहाँ पे सारा खेल भानामती करती हैं। उनसे आपको बराबर पूछना है कि देवी कितनी ऊर्जा है उनके घर में, कौन-कौन से देवी देवता हैं और पितृ कितने हैं उनके, क्योंकि देवी देवता और पितरों को न तो तुम बंधन में कर सकते हो, न तो तुम इसको उनको भगा सकते हो उनके घर से, वो उनके हैं उन्हीं के रहेंगे, बाकी के नकारात्मक ऊर्जा को भगा सकते हो। तो जब आप देवी देवता, पितृ और बाकी के नकारात्मक ऊर्जा को अलग-अलग कर देते हो, तब आप मसान को बोलते हो कि जाओ पहले से बाहरी नकारात्मक ऊर्जा को पकड़ के भगाओ या लेके आओ, या तो जिसका है उसके घर में भेज दो। तब मसान आपका वो कार्य करता है। फिर बचे उनके पितृ और देव, कुल देवी देवता, तो आपको उनके पितरों को अलग करना होता है, सौदा करना होता है कि तुम क्यों परेशान कर रहे हो, मैं तुम्हें भोग दिला दूंगा, तुम्हें ये करवा दूंगा, पूजा करवा दूंगा या मुक्ति करवा दूंगा, इन्हें थोड़ा आराम दीजिए या इन्हें जो है मौका दीजिए। क्योंकि पितरों को और कुल देवी देवता को कोई भी ब्रह्मांड की शक्ति जो है मुक्त नहीं कर सकती है, न तो बंधन में कर सकती है। पितरों को मुक्त उनके ही संतान कर सकते हैं और कुल देवी देवता को तो बंधन नहीं किया जा सकता, मुक्ति नहीं की जा सकती। वो तो देवता हैं, देवता को कौन बांध सकता है भाई। तो वहाँ पे आप पितृ को मनाते हो, फिर उनके कुल देवी देवता को मनाते हो कि आप अभी तक नकारात्मक ऊर्जा की वजह से परिवार में प्रभाव नहीं डाल पा रहे थे, आपके सल्तनत के हैं, आपके बच्चे हैं, आप इनके घर के कुल देवी देवता हो, जो भी आपकी इनकी रुष्टता है वो रुष्टता आप ख़त्म कीजिए। हम आपको एक नए सिरे से हमारा आपका और इनका हम शुरुआत करवा रहे हैं। आज से आपको प्रेम करेंगे, सेवा देंगे, भक्ति देंगे। आज के बाद आप इनकी सच्चे हृदय से रक्षा करना। ये जो है तांत्रिक ओझा वचन लेता है उस शक्ति से, उनके घर के कुल देवी देवता से, और उनके पितरों को बोलते हैं कि तुम कुछ भी करना, किसी दूसरे तांत्रिक ओझा के चक्कर में जाके, घर से बाहर जाके उनसे, उनके साथ में कोई नकारात्मक चीज़ लेके मत आना। और कुल देवी देवता को कहते हैं कि अगर पितृ के साथ में कोई नकारात्मक ऊर्जा आई तो घर में आने मत देना, बाहर ही कर देना। तो कुल देवी देवता अपना कार्य करना शुरू कर देते हैं, आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा नहीं आने देते हैं। और पितृ भी कभी-कभी ओझा तांत्रिक के चक्कर में फंस गए और इनके साथ कोई शक्ति जोड़ के वो भेजना चाह रहा है तो कुल देवी देवता पितृ को भी घर से बाहर कर देते हैं कि जाओ तुम गंदे हो, गंदगी लेके आ रहे हो, कुछ दिन तुम बाहर रहो जब तक शुद्धिकरण नहीं हो जाएगी। कैसे काट के अलग करना है, किस तरीके से प्रक्रिया होती है, शक्तियों से सौदा किस तरीके से होती है, सारी विद्या हम आपको सिखाते हैं। ओझाई और तंत्र का विद्या जोश का नहीं है कि तुम एक मसान सिद्ध कर लिए या एक आशु मेहतरानी सिद्ध कर लिए, लिए या तो हनुमान जी को सिद्ध कर लिए तो जाओ हनुमान बाबा इनके घर में जितने भी नकारात्मक ऊर्जा इनको कष्ट दे रहे हैं या जो भी शक्तियाँ इन्हें कष्ट दे रही, दंड दो मारो। गए हनुमान जी, मान लीजिए आपने कह दिया एक सिद्ध की हो, गए हनुमान जी भेज दिए, और हम अपने यहाँ पे जो है प्रभु श्री राम और काली की पूजा कर रहे हैं, हनुमान जी आएंगे काली को मारने?
नहीं आएंगे ना। कभी कभी ओझा तांत्रिक करते क्या है कि ऐसी शक्ति को लगा देते हैं तुम्हारे घर में कि जो तुम्हारे कुल देवी देवता का भगत होता है, जैसे किसी काली भगत की ऊर्जा को लगा दिए, वो भगत गया तुम्हारे घर में, तुम्हारे घर की देवी काली है और काली की ऊर्जा लगा दी है तो काली उसे अपने शिष्य बच्चे के रूप में स्वीकार कर ली, वो अपना कांड कर रहा है और तुम जा उसको पकड़ने के लिए भेज रहे हो तो काली सामने आ जाएंगी कि मेरे बच्चे को क्यों परेशान कर रहे हो। बहुत कला होती है इसमें, डील करना बहुत अनिवार्य होता है। पूरी विद्या सिखाएंगे, जिसे जुड़ना है वो जुड़ जाए। सावधानी बहुत ज़्यादा इसमें होती है, जोश में इसमें काम नहीं होता, इसमें सारी काम क्रिया से होती है और ज्ञान से होता है, क्योंकि विद्या है। ज्ञान तुम्हारे अंदर रहेगा तो तुम बड़ी से बड़ी शक्तियों को घुमा दोगे। ये ओझाई विद्या है। ज्ञान नहीं है तो तुम बड़ी से बड़ी शक्तियाँ सिद्ध की हो, कितने साल पूजा की हो, लेकिन तुम उनका कार्य ही नहीं कर सकते, क्योंकि धरती वीरों से खाली नहीं है, सिद्धों से खाली नहीं है। हर शक्ति का काट है। काली का काट श्री हरि नारायण का वामन अवतार है, हनुमान जी का काट, भैरव का काट प्रभु श्री राम है। हनुमान जी और भैरव कभी भी राम भक्त के ऊपर प्रहार नहीं कर सकते। स्वयं महाकाल की काट राम जी हैं, क्योंकि राम जी जब से अयोध्या छोड़े थे और चित्रकूट में भरत जो है उनकी चरण पादुका ला के अयोध्या में रखा था, तो चौदह साल तक जब तक प्रभु श्री राम वनवास किए थे तो चौदह साल तक अयोध्या में न तो कोई पैदा हुआ न तो कोई मरा। अयोध्या जैसे राज्य में चौदह साल में कोई संतान न पैदा हुआ, न मरा, न किसी का विवाह हुआ, ये अपने आप में आश्चर्य की बात है। हर शक्तियों का काट होता है। तंत्र में शक्तियाँ महत्व नहीं होती, ओझा तांत्रिक का कला महत्व हो करता है, वही घुमा देता है, वही काम कर देता है, क्योंकि ये पूरी तरीके से भौतिक है, इसका धर्म और आध्यात्म से कोई लेना देना नहीं है। एक क्रिया है, प्रक्रिया है, तो कीजिए और इसका लाभ लीजिए। तब तक के लिए जय श्री राम।